नमस्कार सभी को, मैं Mattu Kewat. मैं आज आपको इस वीडियो के माध्यम से भाषा विषय के अंतर्गत कक्षा चौथी पाठ क्रमांक चार जायकवाड़ी बाँध। तो बच्चों, इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको जायकवाड़ी बाँध के के स्वाध्याय के प्रश्न के उत्तरों की जानकारी देने वाला हूँ। तो जायकवाड़ी के बाँध में तो आपको जानकारी है ही कि जायकवाड़ी बाँध महाराष्ट्र की सबसे बड़ी जल परियोजना है। यह बाँध औरंगाबाद ज़िले के पैठण में गोदावरी नदी पर बनाया गया है। मिट्टी से बना यह बाँध, मिट्टी से बना यह एक मज़बूत बाँध है। यात्रा वर्णन के रूप में प्रस्तुत किए गए इस निबंध में जायकवाड़ी बाँध का आँखों देखा चित्र प्रस्तुत किया गया है, इसकी जानकारी है। तो आइए आप इस वीडियो के माध्यम से जायकवाड़ी बाँध में दिए गए स्वाध्याय के प्रश्नों के उत्तर की जानकारी हम प्राप्त करते हैं। तो आइए देखिए, पहला प्रश्न है, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर लिखो। पहला प्रश्न है इसके अंतर्गत का सबसे अच्छा निबंध किसका है? प्रश्न पहला है बच्चों, सबसे अच्छा निबंध किसका है? तो इसका उत्तर है सबसे अच्छा निबंध मनीष का है। सबसे अच्छा निबंध किसका है? तो उत्तर है इसका सबसे अच्छा निबंध मनीष का है। प्रश्न पहले के अंतर्गत दूसरा है ख, विद्यार्थी रेल द्वारा कहाँ गए? उत्तर है विद्यार्थी रेल द्वारा औरंगाबाद गए। प्रश्न को फिर से देखिए, ख है विद्यार्थी रेल द्वारा कहाँ गए? तो इसका उत्तर है विद्यार्थी रेल द्वारा औरंगाबाद गए। और प्रश्न पहले में तीसरा है ग, जायकवाड़ी बाँध के कारण किसे और कौन सी सुविधाएँ प्राप्त हुई? इसका उत्तर है जायकवाड़ी बाँध से मराठावा, मराठवाड़ा के कई जिलों को खेती के लिए जल, पेयजल और बिजली की सुविधाएँ प्राप्त हुई हैं। प्रश्न को फिर से एक बार देखते हैं। जायकवाड़ी बाँध से मराठवाड़ा के, प्रश्न है ग, जायकवाड़ी बाँध के कारण किसे और कौन सी सुविधाएँ प्राप्त हुई? इसका उत्तर है देखिए, जायकवाड़ी बाँध से मराठवाड़ा के कई जिलों को खेती के लिए जल, पेयजल और बिजली की सुविधाएँ प्राप्त हुई हैं। तो तीन प्रश्नों को आपने देखा। पहला प्रश्न है इसके अंतर्गत क, फिर से एक बार देखते हैं, सबसे अच्छा निबंध किसका है? तो इसका उत्तर है सबसे अच्छा निबंध मनीष का है। दूसरा ख है, विद्यार्थी रेल द्वारा कहाँ गए? इस प्रश्न का उत्तर है विद्यार्थी रेल द्वारा औरंगाबाद गए। और इसमें तीसरा ग है, जायकवाड़ी बाँध के कारण किसे और कौन सी सुविधाएँ प्राप्त हुई? तो उत्तर है इसका देखिए, जायकवाड़ी बाँध से मराठवाड़ा के कई जिलों को खेती के लिए जल, पेयजल और बिजली की सुविधाएँ प्राप्त हुई हैं। चौथा प्रश्न है देखिए घ, ज्ञानेश्वर उद्यान की क्या विशेषता है? इसका उत्तर है बच्चों, जायकवाड़ी बाँध के जलाशय के पास ही ज्ञानेश्वर उद्यान है। यह मैसूर के वृंदावन उद्यान की तरह बहुत सुंदर है। संध्या के समय ध्वनि और प्रकाश के साथ फव्वारों का दृश्य बहुत आकर्षक होता है। प्रश्न को एक बार फिर से सुनिए। घ है प्रश्न, ज्ञानेश्वर उद्यान की क्या विशेषता है? तो इसका उत्तर है देखिए, जायकवाड़ी बाँध के जलाशय के पास ही ज्ञानेश्वर उद्यान है। यह यह मैसूर के वृंदावन उद्यान की तरह बहुत सुंदर है। संध्या के समय ध्वनि और प्रकाश के साथ फव्वारों का दृश्य बहुत आकर्षक होता है। और प्रश्न अंतिम है, देखिए अंगा है ये प्रश्न, जायकवाड़ी के आसपास अन्य दर्शनीय स्थान कौन से हैं? इसका उत्तर है जायकवाड़ी बाँध से कुछ दूरी पर अजंता एलोरा की गुफाएँ और दौलताबाद का प्रसिद्ध किला दर्शनीय स्थान हैं। इन प्रश्नों को एक बार फिर से देखते हैं। प्रश्न चौथा प्रश्न है घ, ज्ञानेश्वर उद्यान की क्या विशेषता है? इसका उत्तर है देखिए, जायकवाड़ी बाँध के जलाशय के पास ही ज्ञानेश्वर उद्यान है। यह मैसूर के वृंदावन उद्यान की तरह बहुत सुंदर है। संध्या के समय ध्वनि और प्रकाश के साथ फव्वारों का दृश्य बहुत आकर्षक होता है। और अंतिम प्रश्न है, अंगा है इसमें, जायकवाड़ी के आसपास अन्य दर्शनीय स्थान कौन से हैं? तो इसका उत्तर है बच्चों, जायकवाड़ी बाँध से कुछ दूरी पर अजंता एलोरा की गुफाएँ और दौलताबाद का प्रसिद्ध किला दर्शनीय स्थान है। तो इस तरह से बच्चों ये स्वाध्याय के प्रश्न के उत्तर हैं। अब हम आगे इस पाठ का कुछ शब्दार्थ देखते हैं कि कौन-कौन से शब्दार्थ हैं। इस पाठ के शब्दार्थ को हम देखते हैं। जैसे शब्द है आनंददायी, तो आनंददायी का क्या अर्थ होगा? आ नंद दाई शब्द है आनंददायी, तो इसका शब्द आनंददायी अर्थात मज़ेदार होता है, जिससे हमें क्या मिले? सुख मिले, और आनंददायी अर्थात मज़ेदार होता है। अगला शब्द है, देखते हैं हम ध्वनि। ध्वनि अर्थात ध्वनि शब्द का अर्थ होगा आवाज।
आ, वा, ज। ध्वनि शब्द का अर्थ होगा आवाज। इसके बाद है पेयजल का क्या अर्थ है? पेय जल, पेयजल अर्थात जो पानी पीने के योग्य होगा, अर्थात पीने का पानी, पीने का पानी है उसे हम पेयजल कहते हैं। अगला शब्द हम देखते हैं प्रसिद्ध मतलब क्या होता है? प्रसिद्ध, आधा दा रहेगा और ये प्रसिद्ध, प्रसिद्ध अर्थात मशहूर, जिसकी क्या हो, ख्याति हो, विख्यात हो, इसे विख्यात भी कहते हैं। और हम यहाँ प्रसिद्ध अर्थात मशहूर लिख देते हैं। इसके बाद प्रसन्न, प्रसन्न अर्थात क्या होगा? प्रसन्न, प्रसन्न का लिख देते हैं खुश, प्रसन्न अर्थात खुश होगा। और भी कुछ शब्द हैं उनको हम देखते हैं। शब्दार्थ के अंतर्गत अगले कुछ शब्द हैं देखते हैं। जैसे शब्द है सुहावने, सुहावने अर्थात सुंदर होता है। इसका हम शब्दार्थ लिखेंगे सुहावने अर्थात सुंदर। अगला शब्द है निर्माण, निर्माण अर्थात किसी चीज को बनाना या रचना करना। निर्माण का हम रचना भी लिख सकते हैं, किसी चीज की निर्मित करना या बन, बनाने का काम, रचना या बनाने का काम। जैसे घर बनाते हैं तो वो निर्माण हो जाएगा या रचना हो जाएगा। भव्य, भव्य जैसे देखिए गणपति वगैरह जब आती है तो भव्य पंडाल बनाते हैं। जो पंडाल है भव्य अर्थात विशाल और सुंदर होता है। भव्य शब्द का अर्थ होता है विशाल और सुंदर। आप लोगों ने दुर्गा पूजा और गणपति विसर्जन में, गणपति उत्सव में पंडालों को देखा है कि वे कितने भव्य पंडाल बनाते हैं। तो भव्य शब्द का अर्थ होगा विशाल और सुंदर, इसे हम भव्य कहते हैं। अगला शब्द है उत्पादन। उत्पादन का अर्थ भी होता है निर्माण करना।
निर्माण या बनाना, जिसे हम उत्पादन कहते हैं। और अंतिम शब्द है देखिए दर्शनीय। दर्शनीय का अर्थ होता है जैसे पंडाल को हम देखने जाते हैं, देखने योग्य, जिसे बार-बार देखें, किसी सुंदर चीज को हम देखते हैं, जैसे उसे दर्शनीय योग्य अर्थात देखने योग्य जो सुंदर हो। तो इस तरह से शब्दों के अर्थ है देखिए, सुहावने, सुंदर, निर्माण, रचना या बनाने का काम, भव्य, विशाल और सुंदर, उत्पादन, निर्माण, दर्शनीय, देखने योग्य। अगला शब्द हम देखते हैं जलाशय किसे कहते हैं। जलाशय अर्थात वह स्थान जहां पानी जमा होकर ठहरा रहता है, यानी हम जहां पानी को क्या करते हैं, जमा करते हैं। तो जलाशय शब्द का अर्थ होगा वह स्थान, जलाशय अर्थात पानी जहां रुका हो, वह स्थान पानी जहां पानी जमा होकर ठहरा रहता है, जहां पानी जमा जमा होकर ठहरा रहता है। तो जलाशय शब्द का अर्थ है बच्चों वह स्थान जहां पानी जमा होकर ठहरा रहता है, उसे हम जलाशय कहते हैं। जैसे तालाब हो गया, चारों बाजू से जमीन है और जो नदी है, नदी के ऊपर बांध बना करके पानी को क्या करते हैं, रोकते हैं, उसको रोक करके वहाँ रखे रहते हैं। विपुल शब्द एक आता है, विपुल, वी विपुल शब्द का अर्थ देखिए क्या है। विपुल अर्थात विशाल होगा या अत्यधिक भारी मात्रा जिसको कहते हैं। तो विपुल शब्द का अर्थ होगा अत्यधिक या इसका अर्थ होगा अत्यधिक। दूसरा अर्थ होगा भारी मात्रा। भारी मात्रा अर्थात बहुत ज़्यादा।
तो विपुल शब्द का अर्थ हम लिखेंगे अत्यधिक या भारी मात्रा। तो देखते हैं इन शब्दों का अर्थ एक बार फिर से। जलाशय जलाशय शब्द का शब्दार्थ होगा वह स्थान जहाँ पानी जमा होकर ठहरा रहता है। विपुल शब्द का अर्थ है अत्यधिक भारी मात्रा। तो इस तरह से आप इस जायकवाड़ी बाँध इस पाठ के स्वाध्याय के प्रश्नों के उत्तर इस वीडियो के माध्यम से आप देखिए, उनके शब्दार्थों को देखिए और शब्दार्थों का लेखन करिए, वाचन करिए, श्रवण करिए, मनन करिए तथा मेरे आगे आने वाले वीडियो के लिए आप मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। धन्यवाद सभी का।